हेलो गाइस, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel JM GFX studio में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से mesh tool को यूज़ करा जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपको यहाँ पे मिलता है mesh tool, तो कैसे वर्क करेगा चलिए देखते हैं। मैं एक सर्कल बना लेता हूँ इस तरीके से, इसके ऊपर कुछ कलर दे देता हूँ मैं। आप यहाँ पे दो तरीकों से mesh जनरेट कर सकते हैं, एक तो mesh tool की हेल्प से और दूसरा आप ऑब्जेक्ट मेन्यू पे जाइए और क्रिएट gradient mesh, इस वाले ऑप्शन से भी आप mesh जनरेट कर सकते हैं। इन दोनों ऑप्शंस के थ्रू हम यहाँ पे mesh जनरेट करके देखेंगे कैसे ये वर्क करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं टूल से कैसे वर्क होता है। तो जैसे ही टूल पे क्लिक करता हूँ मैं, mesh tool एक्टिवेट हो चुका है। आप देखिए जैसे ही ऑब्जेक्ट पे जाते हैं आप देखेंगे कर्सर के नीचे प्लस आ चुका है, मतलब आप यहाँ पे mesh क्रिएट कर सकते हैं। मैं क्लिक करता हूँ, अब यहाँ पे आप देखेंगे एक mesh बन चुका है। आप जहाँ जहाँ पे भी क्लिक करेंगे mesh क्रिएट होती चलेगी। मैं एक यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, क्लिक करता हूँ, ये देखिए, देखिए इसका यूज़ हम कैसे कर सकते हैं। मैं चलता हूँ डायरेक्ट सिलेक्शन टूल के ऊपर, मैं अपना स्वॉचेस पैनल को बाहर निकाल लेता हूँ ज़रा। अब देखिए ये सब पॉइंट्स जो आ रहे हैं, ये देखिए, इनको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं चलता हूँ ऐसे इस एरिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इन एंकर पॉइंट्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं कलर दे सकता हूँ। ये देखिए मैंने कलर दिया, देखिए एक अच्छा सा एक इफेक्ट बन के आ जाता है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैंने यहाँ पे जनरेट करा था mesh, तो मैं इस एरिया को सिलेक्ट कर लेता हूँ, इन एंकर पॉइंट्स को। तो यहाँ पे मैं कलर दे देता हूँ अगेन थोड़ा डार्क।
कलर पैनल में चलता हूँ, शो ऑप्शंस ऑन कर लेता हूँ और थोड़ा सा डार्क कर लेता हूँ इधर। ये देखिए, देखेंगे यहाँ ब्राइट है, यहाँ थोड़ा डार्क है। आप कुछ और कलर भी दे सकते हैं। मैं चलिए थोड़ा डिफरेंट कलर दे देता हूँ, बिल्कुल ग्रीन दे देते हैं। ये देखिए, आप क्लिक करके इन एरियाज को मूव भी कर सकते हैं। ये देखिए, थोड़ा ब्राइट कर देता हूँ मैं, येलो। ये देखिए, आप जहाँ जहाँ इसको लेके जाएंगे आपका कलर उस हिसाब से मूव करेगा। हैंडल्स है, हैंडल्स को थोड़ा आप करेंगे तो आप देखिए इसको उसी हिसाब से एक्सपेंड कर सकते हैं एरिया को। चलो कंट्रोल जेड कर देता हूँ एक बारी। अब मैं चलता हूँ दोबारा से mesh tool के ऊपर और यहाँ पे मैं जब क्लिक करता हूँ, मान लिया मैंने यहाँ क्लिक कर दिया, तो जो लास्ट कलर मैंने अप्लाई करा था वो यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। मैं मान लीजिए ब्लू कलर ले लेता हूँ। अब देखिए मैं जहाँ पे भी क्लिक करूँगा वहाँ ब्लू कलर आता चलेगा। अब यहाँ पे आप ये पॉइंट्स को सिलेक्ट करना चाहते हैं बीच के, तो एक एक पॉइंट ना सिलेक्ट करके ऐसे आप चलिए लेसो टूल के ऊपर। लेसो टूल से आप ऐसे एरिया बना के सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सारे एंकर पॉइंट्स बीच के जो एरिया में आ रहे होंगे वो सिलेक्ट हो जाएंगे और आप उनको एक साथ कलर दे सकते हैं। ये देखिए, अब आपको लगता है कि कुछ मैशेस ज़्यादा बन गई है तो आप सिलेक्ट करिए, एंकर पॉइंट को सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं। देखिए मैंने ये सिलेक्ट करा था तो इसका हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल है और ये वर्टिकल, तो दोनों चीज़ रिमूव हो चुकी है। आप टूल से भी वर्क कर सकते हैं। कैसे? टूल सिलेक्ट करिए, आप देखिए अगर इस हॉरिजॉन्टल mesh पे आप क्लिक करते हैं, ऑल्ट प्रेस करिएगा साथ में कीबोर्ड पे, तो देखिए आपका जो कर्सर है उसके नीचे माइनस आ गया है, मतलब कि अब आप उस रो को रिमूव कर सकते हैं। क्लिक कर दीजिए, वो देखिए ऐसे आप वर्टिकल को भी कर सकते हैं, ऑल्ट प्रेस करिए, क्लिक कर दीजिए। अगर आप यहाँ क्लिक करते हो इस एंकर पॉइंट पे ऑल्ट प्रेस करके, तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों रिमूव हो जाएंगे। तो ये तो काम हो रहा है आपका टूल से। अब चलिए एक और देखते हैं दोबारा से। मैं एक सर्कल बना लेता हूँ, कलर दे देता हूँ थोड़ा। अब देखिए ऑब्जेक्ट पे आप जाएंगे, आपको यहाँ मिलता है क्रिएट gradient mesh, आप क्लिक कर दीजिए।
तो अब आपके पास यहाँ पे पूछता है number of rows and number of columns. आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो। ये रोज़ है, number of rows and number of columns. यहाँ से आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर दीजिए। मैं जैसे इसको टू कर देता हूँ, ये देखिए अब नंबर ऑफ रोज़ रह गया two, one and two, columns one two three four. तो यहाँ से आप अपने हिसाब से मैश जनरेट कर सकते हैं। आपके पास ऑप्शन है अपीयरेंस का, आप फ्लैट रखना चाहते हो फ्लैट रखिए। टू सेंटर आप जब करेंगे तो बीच में एक हाईलाइट आ जाएगा, आप एज पे करेंगे तो एज पे हाईलाइट आ जाएगा। मैं इसको भी फ्लैट रखता हूँ। आप प्रीव्यू ऑन ऑफ कर लीजिएगा ताकि आपको दिख जाए कि क्या फाइनल आउटपुट आता चल रहा है। एंड मैं ओके करता हूँ। अब आप अगेन जाइए अपने डायरेक्ट सिलेक्शन टूल के ऊपर, सिलेक्ट करिए एंकर पॉइंट्स और आप कलर चेंज कर सकते हैं। मैं इसको क्लिक करता हूँ, थोड़ा इसको भी कर देता हूँ, ये देखिए, और आप इसको मूव भी कर सकते हैं। हैंडल्स को पकड़ के थोड़ा सा एक्सपेंड कर सकते हो उस कलर को, ये देखिए, इनको कर देता हूँ। तो इस तरीके से mesh tool को आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस का अपडेट आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलता रहे। धन्यवाद।